नमस्कार साथियों, आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे और आप सभी लोगों ने इन्हें देखा भी होगा और इन्हें जानते भी होंगे और इनका नाम भी सुना होगा। हम लोग बात कर रहे हैं sachin tendulkar की, और जिन्हें आप लोग क्रिकेट का भगवान मानते हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य चर्चा करेंगे। इसे आप लोग इनकी शॉर्ट Biography कह सकते हैं। और आप सभी जानते हैं कि हमारे देश के जो सर्वोच्च पुरस्कार हैं, चाहे आपका भारत रत्न हो, या आप देख लीजिए कि आपका पद्मश्री हो, या फिर आप देखिए पद्म विभूषण हो, ये भी इन्हें मिल चुके हैं। और आप सभी जानते हैं कि ये पुरस्कार उन्नीस सौ चौवन से शुरू हुए थे। और इनका देखिए परिवार है, इनका ये देखिए sachin tendulkar, इनकी पत्नी, इनकी बेटी और इनका बेटा, और इनका देखिए ये माँ बाप देखिए, और ये भाई हैं साथ में, और ये sachin tendulkar आपको दिखाई दे रहे हैं। इनका संबंध महाराष्ट्र से है। कहाँ इनका जन्म हुआ था? महाराष्ट्र में। देखिए हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप लोग देखेंगे ये महाराष्ट्र देखने को मिलेगा, मुंबई इसकी राजधानी है। और आप सभी जानते हैं कि यहाँ विधानसभा में आपको दो सौ अठासी सीटें देखने को मिलेंगी, विधान परिषद में आपकी अठहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में उन्नीस सीटें हैं, लोकसभा में अड़तालीस सीटें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। इसके पड़ोसी राज्य गुजरात हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और कर्नाटक और गोवा आप लोगों को देखने को मिलेंगी। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इन्हें आप लोग मास्टर ब्लास्टर के नाम से जानते हैं, क्रिकेट के भगवान के नाम से भी जानते हैं, और लिटिल मास्टर के नाम से भी आप लोग जानते हैं। sachin tendulkar का जन्म 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर में दादर के निर्मल नर्सिंग होम मुंबई में होता है। और ये मराठी ब्राह्मण परिवार में जन्मे थे। और इनके पिता एक संगीत सचिन संगीतकार सचिन देव बर्मन के नाम पर इनका नाम सचिन रखे थे। और इनके पिता का नाम रमेश तेंदुलकर मराठी स्कूल में शिक्षक थे। और इनके दो भाई अजीत तेंदुलकर और नितिन तेंदुलकर देखने को मिलेगा। और आप देखेंगे कि इनका एक बहन भी है और जिनका नाम सावि-, सविता, सविताई है, हैं तेंदुलकर। तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। और आप देखेंगे कि इनके बड़े भाई अजीत तेंदुलकर ने उन्हें क्रिकेट खेलने के लिए बहुत प्रोत्साहित किया। और सचिन ने शारदा श्रम विद्या मंदिर से अपनी शिक्षा ली हुई है और बारहवीं तक पढ़े लिखे हैं। और उसके बाद आप देखिए इन्होंने सारा समय क्रिकेट में दिया। और होना भी चाहिए कि आप जिस भी क्षेत्र में जाना चाह रहे हैं उसी में जाइए, दो दो नाव पर आप लोग सवार क्यों हो, समझ रहे हैं। तो ये भी देखने को मिलेगा। और आप देखेंगे कि वहीं पर उन्होंने कोच रमाकांत आच आचरेकर के सानिध्य में क्रिकेट का प्रशिक्षण लिया और तेज गेंदबाज बनने के लिए उन्होंने M R F pace foundation में अभ्यास कार्यक्रम में भाग लिया, लेकिन वहाँ तेज गेंदबाजी के कोच डेनिस लीली ने उन्हें पूर्ण रूप से अपने बल्लेबाजी पर ध्यान लगाने की बात कही थी। उसके बाद सफ़र शुरू होता है क्रिकेट के भगवान का। और आप देखेंगे कि 24 मई उन्नीस सौ पंचानवे में सचिन ने डॉक्टर अंजलि मेहता से प्रेम विवाह किया और कहते हैं कि सचिन और अंजलि पहली बार एयरपोर्ट पर मिले थे और उस वक्त अंजलि को सचिन और क्रिकेट के बारे में ज़्यादा कुछ मालूम ही नहीं था। और अंजलि मेहता गुजरात से हैं और एक बाल रोग से विशेषज्ञ भी हैं और इनके दो बच्चे हैं। बेटी का नाम आप देखेंगे सारा तेंदुलकर है और बेटे का नाम अर्जुन तेंदुलकर है। आप लोगों ने पिक्चर में देखा भी होगा, देख लीजिए, फिर से देख लीजिए। ये आप देखिए इनकी बेटी है और इनके बेटे हैं। संजय सचिन क्रिकेट में हाथ दाएं हाथ के बल्लेबाज हैं, लेकिन वह लिखते बाएं हाथ से हैं और वे नियमित बाएं हाथ से गेंद फेंकने का भी अभ्यास करते हैं और उनकी बल्लेबाजी उनके बेहतरीन संतुलन और नियंत्रण पर आधारित है। वह भारत की धीमी पिचों पर खेलने के बजाय वेस्टइंडीज और ऑस्ट्रेलिया जैसी सबसे तेज पिच पर खेलना ज़्यादा पसंद करते हैं। उनका मानना है कि बाएं हाथ के तेज गेंदबाज sachin tendulkar की कमजोरी भी है। और इनके करियर की अगर हम लोग बात करें, सफ़र की बात करें क्रिकेट के, तो इन्होंने स्कूल से ही अपने करियर की शुरुआत कर दी थी और 2004 में कई बार चोटिल होने की वजह से उनकी बल्लेबाजी की आक्रामकता जो थी वो थोड़ी धीमी भी पड़ी थी, कमी भी आई थी उसमें। और पूर्व ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी इयान चैपल कहते हैं सचिन के बारे में कि sachin tendulkar अब पहले जैसे बल्लेबाज नहीं रहे, और परंतु 2008 के भारत ऑस्ट्रेलिया दौरे पर सचिन ने कई बार अपनी आक्रामक बल्लेबाजी भी दिखाई है। और तेंदुलकर नियमित गेंदबाज नहीं है, लेकिन वे मध्यम तेज लीग स्पिन गेंदबाज जरूर हैं और वे कई बार आप देखिए लंबी साझेदारी करने वाली जोड़ी को आउट कर पवेलियन भेज चुके हैं और भारत की जीत पक्की कराने में अनेक बार गेंदबाजी से हैरान भी किया है इन्होंने लोगों को। आईपीएल की बात करें, जो आप सभी जानते हैं इंडियन प्रीमियर लीग की, जो हमारे देश में काफ़ी आप देखिए चर्चा में रहता है। और चैंपियंस की बात करें लीग की, तो 2008 से आयोजित होने वाले आईपीएल लीग के टी ट्वेंटी प्रतियोगिता में सचिन को अपने घरेलू मैदान में मुंबई इंडियंस के आइकॉन खिलाड़ी बनाया गया था इन्हें। और आईपीएल के 2010 के संस्करण में मुंबई इंडियंस के फाइनल में पहुंच गया था। और टूर्नामेंट के दौरान तेंदुलकर ने 14 पारियों में 618 रन बनाए थे और सचिन ने कप्तान के रूप में दो अलग-अलग सत्रों में आईपीएल में 500 से ज़्यादा रन बनाए। और 2011 में आयोजित आईपीएल में कोची टस्कर्स और केरल के खिलाफ तेंदुलकर ने अपना पहला टी ट्वेंटी शतक लगाया था और इस मैच में उन्होंने छियासठ गेंदों पर नाबाद 100 रन बनाए थे। और आईपीएल के इक्यावन मैचों में उन्होंने एक रन बनाए और जिसमें भी प्रतिस्पर्धा के इतिहास में दूसरा सबसे बड़ा रन स्कोर बने हैं। और 2013 में सचिन ने आईपीएल से संन्यास ले लिया और 2014 में उन्हें मुंबई इंडियंस टीम के आइकॉन के रूप में नियुक्त किया गया। और क्रिकेट से संन्यास की अगर हम लोग बात करें तो अपने क्रिकेट करियर में सचिन 2011 में वर्ल्ड कप जीतने वाली भारतीय टीम के हिस्सा रहे थे और 2011 में भारत की विश्व कप जीतने के बाद सचिन ने तेईस तेईस दिसंबर 2012 को एक दिवसीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी थी, यानी कि छोड़ने की। और इसके अगले ही साल 10 अक्टूबर 2013 को उन्हें टेस्ट क्रिकेट से भी उन्होंने संन्यास ले लिया था। उसके बाद सन 2013 में मुंबई इंडियंस के द्वारा आईपीएल का खिताब जीतने के बाद सचिन ने आईपीएल से भी संन्यास ले लिया था। ठीक है, इनके नाम आप देखिए कई रिकॉर्ड हैं और इन्हीं रिकॉर्डों के कारण आप देखते हैं कि इन्हें क्रिकेट का आप लोग भगवान मानते हैं। उन्नीस सौ अंठानवे में उन्होंने अठारह सौ चौरानवे रन बनाए, जो कि एक कैलेंडर वर्ष में किसी भी बल्लेबाज के द्वारा सबसे अधिक वनडे एक दिवसीय रन बनाने का रिकॉर्ड है। और टेस्ट मैचों में रनों की संख्या आप देखिए उन्होंने इनकी 15,921 है और एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों में रनों की संख्या इनकी चौदह हजार अठारह हजार चार सौ छब्बीस है और सर्वाधिक टेस्ट मैच इन्होंने खेले 200। और आप देखिए कि सर्वाधिक वनडे एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों की संख्या चार सौ तिरसठ है। एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के इतिहास में दोहरा शतक लगाने जड़ने वाले पहले खिलाड़ी हैं ये और 100 अंतर्राष्ट्रीय शतक बनाने वाले एकमात्र बल्लेबाज हैं। टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा इक्यावन शतक लगाए इन्होंने। एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक उनचास शतक लगाए, 49। और इसके बाद देखेंगे आप लोग कि एक एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक छियानवे अर्धशतक भी लगाए और विश्व कप के इतिहास में अधिकांश रन यानी कि 2278 रन इन्हीं ने बनाए और सबसे ज़्यादा विश्व कप खेलने वाले क्रिकेटर भी हैं और विश्व कप के इतिहास में सर्वाधिक शतक भी इन्होंने लगाए और टेस्ट मैचों में सर्वाधिक अर्धशतक यानी कि अड़सठ लगाए, 68। और टेस्ट मैचों में सबसे तेज दस हज़ार रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं ये। और इसमें आप देखिए गिनती ब्रायन लारा और कुमार संगकारा की भी होती है। और विश्व कप की एक संस्करण में सर्वाधिक रन 2003 में 673 इन्होंने रन बनाए थे और एक कैलेंडर वर्ष में सर्वाधिक एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय शतक 9 लगाए थे उन्नीस सौ अंठानवे में इनने। ठीक है, इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी हैं। आप जानते ही हैं कि आप इस तरह की किसी पोजीशन पर होते हैं तो विवाद जुड़ना स्वाभाविक सी बात हो जाती है। 1999 में कोलकाता में एक टेस्ट मैच के दौरान पाकिस्तान के शोएब अख्तर उनसे टकरा गए थे और जिसके परिणाम स्वरूप सचिन को तीसरे अंपायर ने रन आउट घोषित कर दिया था। और 2001 में उन्हें एक टेस्ट मैच के लिए निलंबित भी किया गया था क्योंकि वह एम्पायर रेफरी माइक को सूचित किए बिना गेंद की सिलाई को साफ कर रहे थे और यह मैच दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ पोर्ट एलिजाबेथ में खेला जा रहा था, तो उस समय भी काफ़ी चर्चा में रहे थे। तो इनके बारे में ये भी याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। और जैसा कि आपको बताया है कि इन्हें कई पुरस्कार भी मिल चुके हैं। क्या मिल चुके हैं? कई पुरस्कार भी दिए गए हैं इन्हें।
जैसा कि भारत रत्न आपको बता चुका हूँ। और राज्यसभा का कार्यकाल भी इन्हें मिल चुका है 2012 से आप देखेंगे 2018 तक, जो राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाता है ना, उसी श्रेणी में इन्हें, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं, कहानी कह सकते हैं sachin tendulkar की। और बताइए किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी हो तो उसका नाम आप लोग बता सकते हैं, ठीक है।